Subscribe करें VARSHA's KITCHEN channel को, दबाइए इस घंटे के बटन को हमारी रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए।
mix veg पकोड़े बनाने के लिए हमें चाहिए ढाई सौ ग्राम बेसन और ये डेढ़ सौ ग्राम मैंने पालक लिया है। इसको अच्छे से धो के और बारीक मैंने काट लिया है। सब्जियों में मैंने लिया है एक बड़ा aloo, इसको मैंने छोटा छोटा काट लिया है और इसे अच्छे से धो लिया है। और एक छोटा Gobhi, इसको भी मैंने छोटा छोटा काट के अच्छे से धो लिया है। और एक बड़ा प्याज, इसको मैंने ना छोटा ना बड़ा मीडियम आकार का काट लिया है। और तीन से चार हरी मिर्ची हैं और ये थोड़ा सा लहसुन दस से बारह कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा। मसालों में मैंने यूज़ किया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच अजवाइन और ये थोड़ा सा मैंने खाना सोडा लिया है और एक चम्मच नमक है। ये मेरा सेंधा नमक है इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है। अगर आप नॉर्मल नमक डालें तो थोड़ा कम डालें। और आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ी सी हींग। पकौड़े बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक बाउल और स्ट्रेनर और हम बेसन को इसमें छान लेंगे। बेसन को हमने छान लिया है तो इसमें हम ये सब्जियां मिला देंगे। Aloo, कटा हुआ Gobhi और ये पालक, प्याज, हरी मिर्च और अदरक और लहसुन को हम ग्रेट करके डालेंगे। अदरक लहसुन हमने ग्रेट करके डाल लिया है तो इसमें ये मसाले मिला देंगे। हल्दी पाउडर, अजवाइन, लाल मिर्च पाउडर और ये खाना सोडा, गरम मसाला भी डाल देंगे और नमक। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और थोड़ी सी हींग और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा सा बैटर तैयार कर लेते हैं। हमें बैटर को ज़्यादा पतला नहीं करना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा। हमें इस तरह का बनाना है कि ये जो हमारी सब्जियां हैं सारी बेसन में अच्छे से चिपक जाएं।
देखिए बेसन के पकौड़ों का घोल हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। बस इस तरह का चाहिए हमें। तो हमने तेल पहले से ही कढ़ाई में गरम करने के लिए रख दिया था, तो हम पकौड़े बनाना शुरू करते हैं। इन पकौड़ों को मैं हाथ से बनाऊंगी, आप चाहें तो चम्मच से ही बना सकते हैं। और इस तरह से गोल गोल थोड़ा सा बैटर लेके हम कढ़ाई में छोड़ते जाएंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे, जिससे हमारे aloo और ये गोभी अच्छे से गल जाएंगे और पकौड़े अच्छे से सिक जाएंगे। जितने पकौड़े कढ़ाई में आ जाएंगे उतने ही हम डालेंगे और इन्हें हम मीडियम गैस पे अलट पलट कर सेकेंगे। पकौड़ों को हम चेक करते रहेंगे कि हमारे पकौड़े सिके या नहीं। और एक पकौड़ा मैं पलट के देख लेती हूँ। पकौड़ों को हम पलट देते हैं, जिससे वो दूसरी तरफ से भी सिक जाएंगे। और अभी इनको अच्छे से हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। पकौड़े हमारे गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। mix veg पकोड़े हमारे तैयार हैं। इसे आप टोमेटो केचप या हरे धनिया की चटनी के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ खा सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you. और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। Thank you.